हेलो बच्चों, I am Shaikh Tayyab and welcome to the YouTube channel of Genius Science Classes. And आज का जो है बच्चों लेक्चर नंबर 22 चैप्टर मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड का है। और आज के लेक्चर में बच्चों हम टॉपिक देखने वाले हैं Surface Tension का topic, explanation of formation of drop and bubble and expression for excess pressure inside the liquid drop और सोप बबल। तो बच्चों ज़्यादा यहाँ वहाँ की बात ना करते हुए हम सीधा काम की बात करते हैं, ठीक है। थोड़ी सी जानकारी फॉर्मेशन ऑफ ड्रॉप पे ले लेते हैं। लिक्विड के मॉलिक्यूल्स जब मिलते हैं आपस में तो आप जानते हैं कि लिक्विड के पास प्रॉपर्टी है, कौन सी प्रॉपर्टी है? Surface tension की। इस लेक्चर में आपने बहुत सारी जानकारी ले चुके हैं। तो Surface tension की प्रॉपर्टी की वजह से जो कि लिक्विड के पास होती है, liquid always behave like a stretch elastic membranes and it is always contract and minimise its surface area. और उसी चक्कर में क्या करते हैं, वो ड्रॉप की शक्ल अख्तियार कर लेते हैं, ड्रॉप बन जाता है, ठीक है। तो ये तो हो गया फॉर्मेशन ऑफ ड्रॉप की, ड्रॉप क्यों फॉर्म होता है। अच्छा, लिक्विड के पास एक फोर्स होता है Surface Tension कंटिन्यूअसली, और वो क्या करते रहता है, लिक्विड को कॉन्ट्रैक्ट करने की कोशिश करता रहता है। अच्छा, अब ये देखना है जो हम, जब हम डेरिवेशन स्टार्ट करेंगे कि ExcessPressureinsideAliquiddrop, तो सबसे पहले देखना है कि प्रेशर ज्यादा कहाँ है, इनसाइड ज्यादा है कि आउटसाइड ज्यादा है। तो बच्चों इसमें बहुत सारी बातें आपको मालूम पड़ चुकी हैं। इससे पहले वाला जो क्वेश्चन है लेक्चर नंबर 21 में हमने देखा कि अगर सरफेस प्लेन है, free surface प्लेन है, तो प्लेन सरफेस के दोनों साइड जो है लिक्विड का प्रेशर सेम होता है। अगर सरफेस कर्व है तो जो कॉन्केव साइड है वहां प्रेशर ज्यादा होता है कॉन्वेक्स साइड के कंपैरिजन में। तो बच्चों ऐसा ही मामला जो है अब यहां देखो ड्रॉप में, तो ड्रॉप में ये कॉन्केव साइड हो जाएगा हमारा और ये कॉन्वेक्स साइड, तो डेफिनेटली जो कॉन्केव साइड है वहां पर प्रेशर ज्यादा होगा, यानी इसका मतलब inside the drop pressure is more, drop के अंदर प्रेशर ज्यादा है, बाहर की साइड प्रेशर कम है। ये तो हमारा लास्ट लेक्चर नंबर 21 का जो नॉलेज है, आप डायरेक्ट उसके बेस पे बोल सकते हैं कि inside the drop pressure is more. तो हमारा ExcessPressure क्या होगा, इनसाइड माइनस आउटसाइड प्रेशर हमारा क्या होगा, ExcessPressure। अच्छा, जो दूसरी नॉलेज दूसरे तरीके से इस बात को इस तरह से ले सकते हैं कि मान लो ये लिक्विड ड्रॉप है, ड्रॉप आप जानते हैं अंदर से भरा हुआ होता है, पूरा लिक्विड फिल होता है, ठीक है। अब बच्चों यहां पर तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग ही रहा है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है, प्रेशर ड्यू टू एटमॉस्फेयर और force due to air molecule. और लिक्विड के पास जो प्रॉपर्टी है Surface Tension की, जिसकी वजह से जो अदर मॉलिक्यूल्स है वो इसको अट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है, ये उसका डायरेक्शन हो गया, और जो रिजल्टेंट फोर्स है वो हम बोल सकते हैं रिजल्टेंट फोर्स एफ आर, इसको आप बोल सकते हैं force due to air molecule, atmospheric pressure, ठीक है। Both are in the downward direction, इसका मतलब अंदर प्रेशर ज्यादा है। बाहर जो पॉइंट है वहां पर तो सिर्फ एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, तो वहां प्रेशर क्या है, कम है। और बच्चों अब दूसरा इसका जो है फंडा क्या है कि अब ये जो प्रेशर है सिर्फ एक ही पॉइंट पर थोड़ी लग रहा है, ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहां भी लग रहा है, यहां भी लग रहा है, यहां भी लग रहा है, सब हर तरफ से लग रहा है। और बच्चों और ये जो रिजल्टेंट है वो भी हर तरफ लग रहा है, इधर से इधर से, तो रिजल्टेंट भी हर तरफ से अंदर एंड लिक्विड को चारों तरफ से ऐसा प्रेशराइज किया जा रहा है, दबाया जा रहा है, ठीक है। इनसाइड प्रेशर इज मोर। लेकिन बच्चों अब मामला यहां पर क्या होगा, जो लिक्विड के मॉलिक्यूल्स हैं वो स्प्रिंग जैसा बिहेव करेंगे। जब चारों तरफ से प्रेशर लगाएंगे, उसको कंप्रेस किया जाएगा, तो वो अपने आप को जो है स्प्रिंग जैसा वापस बाहर निकलने की कोशिश करेगा। मतलब लिक्विड का भी प्रेशर होगा इन द अपोजिट डायरेक्शन। तो इसी प्रेशर की वजह से, इसी लिक्विड की प्रेशर की वजह से जो बाहर की तरफ लगा रहा है वो इक्विलिब्रियम पोजीशन हासिल करने के लिए, पाने के लिए लिक्विड का ड्रॉप थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा। There is a small increase in the radius of the drop. और इसी चक्कर में ड्रॉप है, liquid ड्रॉप, उसका थोड़ा सा साइज जो है बढ़ेगा, वेरी स्मॉल इंक्रीज, ठीक है। तो बच्चों अब इसी का हमको डेरिवेशन देखना है कि ExcessPressure यहाँ पर कितना है, ठीक है। ExcessPressure का फॉर्मूला निकालना है। मेरे ख्याल से आपको बात समझ में आ गई होगी। और अब मैं जब डेरिवेशन परफॉर्म करूंगा तो जो भी चीज़ आएगी बीच में मैं एक्सप्लेन करूंगा। तो यहाँ पर जो दो तीन चीज़ क्लियर हुई वो ये है कि इनसाइड प्रेशर ज़्यादा है आउटसाइड के कंपैरिजन में, वो क्लियर हो गया, क्योंकि इनसाइड जो है रिजल्टेंट भी आ रहा है और एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी आ रहा है, ठीक है। दूसरी बात कि ये लिक्विड का आप सोचते होंगे कि क्यों इसका रेडियस क्यों बढ़ रहा है, जब डेरिवेशन परफॉर्म करेंगे तो बच्चों इनिशियल जो ओरिजिनल ड्रॉप है उसका रेडियस है आर, ये ठीक है, ये है रेडियस आर। फिर हम बोलते हैं there is a very small increase in the radius, that is a del R, ठीक है। तो बहुत से बच्चों को टेंशन होता है ये क्यों स्मॉल इंक्रीज हो रहा है, कैसे इंक्रीज हो रहा है, क्यों कोई इंक्रीज कर रहा है क्या, ठीक है। तो बच्चों ये इस वजह से इंक्रीज हो रहा है, जब प्रेशर चारों तरफ से लगता है तो फिर लिक्विड जो है अपोजिट डायरेक्शन में प्रेशर अप्लाई कर रहा है, उसकी वजह से थोड़ा सा उसका रेडियस, बहुत ही मामूली सा थोड़ा सा रेडियस क्या हो रहा है, बढ़ जा रहा है, ठीक है। तो ये हुआ। अब डेरिवेशन के पॉइंट्स को आगे बढ़ाते हैं। जैसा कि आपने देखा कि free surface of the drop, drop का जो free surface है it is a spherical in shape. ये कैसा है, शेप में स्फेरिकल है, गोल है एकदम, ठीक है। और अंदर सारे लिक्विड के मॉलिक्यूल भरे हुए हैं क्योंकि ये ड्रॉप है ये।
और P I is the inside pressure, और इस ड्रॉप के अंदर जो प्रेशर कितना है P I, and P naught is the outside pressure. हमने इनसाइड प्रेशर को पी आई से दिखाया एंड आउटसाइड को पी नॉट से दिखाया। And R is the radius of the drop, जो हमारा ओरिजिनल ड्रॉप है उसका रेडियस कितना है R, and del R is the very small increase in the radius. ठीक है, वर्क डन होगा, थोड़ा सा रेडियस बढ़ेगा, क्यों बढ़ रहा है, कैसे बढ़ रहा है, ये बात अभी मैं आपको बता चुका हूं। आप जान चुके हैं कि इनसाइड प्रेशर यानी P I is greater than outside pressure P naught. तो ExcessPressure कितना हुआ, ExcessPressure, ExcessPressure, तो ExcessPressure हम बोलेंगे inside pressure minus outside pressure, यानी P naught minus P I. भाई बच्चों अंदर, अंदर ज्यादा है, मैं बोला अंदर जो है मान लो 10 है, बाहर, बाहर मान लो 8 है, तो एक्सेस कितना हुआ 10 minus 8, 2, 2 point will be the excess. तो ExcessPressure क्या होता है, inside pressure minus outside pressure. ठीक है, ओके। अब जो हमारा जो ड्रॉप, ओरिजिनल ड्रॉप है जिसका रेडियस आर है, तो इसका सरफेस एरिया कितना है, ठीक है, क्योंकि अब हम लोग डेरिवेशन करने जा रहे हैं ExcessPressure के लिए, तो सरफेस एरिया निकालेंगे ड्रॉप का। तो surface, initial surface area of the drop, initial surface area of the drop, ठीक है, तो इसको मैं ए आई से दिखाता हूं, which is equal to 4 pi R square. ठीक है, रेडियस हमने स्मॉल आर रखा तो 4 पाई आर स्क्वायर। अब फाइनल सरफेस एरिया, अब जब थोड़ा सा वर्क डन हुआ इसके ऊपर, ठीक है, और इसका रेडियस थोड़ा सा बढ़ जाएगा, यानी ड्रॉप का साइज जो है थोड़ा सा बढ़ जाएगा, सरफेस एरिया थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा। तो ये बड़े वाला ड्रॉप का अब उसका जो है सरफेस एरिया कितना है, तो that will be called final surface area, उसको हम लोग फाइनल सरफेस एरिया बोलेंगे। ठीक है, तो final surface area, final surface area जिसको मैं दिखा रहा हूं ए एफ से, फाइनल सरफेस एरिया क्या हो जाएगा फॉर्मूला 4 पाई, ठीक है, आर प्लस डेल आर। अब मेरा रेडियस कितना हो गया, आर प्लस डेल आर, तो आर प्लस डेल आर का होल स्क्वायर। तो बच्चों सरफेस एरिया का फॉर्मूला तो आपको मालूम है ना, 4 pi R square, surface area of the sphere का जनरल फॉर्मूला है ये। ठीक है, तो इनिशियल में हमने रेडियस आर लिया और फाइनल में हमने radius R plus del R लिया। ठीक है, अब इसको हम सॉल्व कर सकते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे और ये हो जाएगा 4 पाई R square plus two R into del R and plus del R square, A square plus two A B plus B square. और मैं इसको फोर पाई से मल्टीप्लाई कर दूंगा बच्चों, तो ये हो जाएगा four pi R square plus four pi into two R into del R and plus four pi से इसको ही मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा four pi into del R square. ये इक्वेशन को यहां लिखते हैं, अब ध्यान देना आप लोग। तो आपका हो जाएगा final surface area which is equal to, it is a four pi R square, four two ज़ा एट, तो plus eight pi, eight pi R into del R and plus four pi into del R square. जैसे कि हमने स्टार्ट में ही कहा, आपसे शुरू में बोला कि जो ये रेडियस है it is a very small increase in in the radius. Drop वैसे भी बहुत छोटा होता है, ड्रॉप पहले से ही ड्रॉप बहुत छोटा होता है, और हम कोई भी वर्क डन, कोई भी एक्टिविटीज करेंगे या ये जो इनसाइड लिक्विड प्रेशर जो लग रहा है उसकी वजह से जो ड्रॉप का रेडियस बढ़ भी रहा है तो बहुत ही स्मॉल, मामूली सा, तो नेग्लिजिबल वैल्यू है ये। तो इस हम बोल सकते हैं कि the value of del R is very small, very small, बहुत ही छोटा है। तो बच्चों मैथमेटिक्स प्रॉपर्टी है कि स्मॉल वैल्यू का स्क्वायर करेंगे तो वो और भी स्मॉल हो जाता है, बहुत ही छोटा हो जाता है, ठीक है। जैसे कि मैं बोलूँ ये zero point zero point four है, जीरो पॉइंट फोर का स्क्वायर का जीरो पॉइंट जीरो सिक्सटीन आएगा, ठीक है, यानी और भी छोटा हो जाएगा। तो जब del R is very small then del R square is negligible, बहुत ही छोटा हो गया। यानी फिर हम इसको नेग्लेक्ट क्यों करते हैं? सवाल ये कि सर इस बहुत छोटा हो गया तो ठीक है, फिर इस वैल्यू को ऐड करने से, मल्टीप्लाई करने से हमारे इक्वेशन पे कोई फर्क पड़ता ही नहीं, ठीक है। अब एक रुपया, एक रुपये के बाद जो है जीरो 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 जीरो, दो पैसा, तीन पैसा, पॉइंट भी तो लगा पॉइंट जीरो जीरो, तो उसको एक रुपये में ऐड करके भी कोई मतलब नहीं है। तो फिर कहने की बात यह है कि the value of del R square is very small, that's why it is neglected. हम इसको नेग्लेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो क्या वैल्यू बचा हमारे पास? Final area which is equal to, it is a four pi R square plus eight pi R into del R. तो हमको मिला इनिशियल एरिया, इसको इक्वेशन नंबर वन बोल देता हूं, हमको मिला फाइनल एरिया, इक्वेशन नंबर टू बोल देता हूं, ठीक है। Then we are going to find increase in the surface area, यानी पहले सरफेस एरिया इतना था फोर पाई आर स्क्वायर, उसका रेडियस बढ़ने से बाद में सरफेस एरिया इतना हो गया four pi R square plus eight pi R into del R, तो सरफेस एरिया कितना बढ़ गया? तो अब मैं फाइंड आउट कर रहा हूं increase in the surface area, increase in Surface area of the drop, तो हमेशा बच्चों इंक्रीज यानी फाइनल एरिया बड़ा वाला एरिया माइनस इनिशियल एरिया छोटा वाला एरिया। तो मैं इंक्रीज इन द एरिया को डी ए से दिखाता हूं, D A is equal to final area minus initial area. तो फाइनल एरिया जो है उसकी वैल्यू हमारे पास क्या आई है, it is a 4 pi r square plus 8 pi r into del r, और इसमें से इनिशियल एरिया की जो वैल्यू है माइनस कर देंगे, which is equal to 4 pi r square. तो plus 4 pi r square minus 4 pi r square get cancel, और आपको क्या मिल गया, इंक्रीज इन द एरिया, उसका वैल्यू है it is 8 pi r into del r. ठीक है बच्चों, इसको मैं देता हूं इक्वेशन नंबर 3 दे देता हूं। ठीक है, this is the value of increase in the area. और बच्चों इसी चैप्टर में mechanical properties of fluid surface tension के टॉपिक में हमने एक टॉपिक देखा है, relation between surface tension and surface energy. और रेक्टेंगुलर फ्रेम था, उसको सोप सॉल्यूशन में डिप किया आपने, और उसके बाद हमने एक छोटा सा डेरिवेशन परफॉर्म किया और हमने रिलेशन देखा किसका, surface tension and surface energy. क्या रिलेशन हमको मिला था, वी नो दैट, हम जानते हैं, वी नो दैट, आप उस टॉपिक में जाके फॉर्मूला चेक कर लेना, ठीक है, कि the work done per unit area which is called surface energy, the work done per unit area which is called surface energy and that will be equal to surface tension, और ये वैल्यू Surface tension के बराबर होती है। तो आपने बोला surface energy which is equal to surface tension, this is the relation. Okay, तो बच्चों यहां से हम लोग क्या करने वाले हैं, यहां से हम लोग एक वर्क डन का वैल्यू निकालने वाले हैं इस रिलेशन का यूज करके। तो आपको मिल जाएगा therefore dW which is equal to T into dA, increase in the area, और dA का value by equation number 3 we have the value of dA, so that we can put, आप पुट करेंगे dA का वैल्यू तो ये हो जाएगा 8 पाई r into del r। ये मुझे मिला वर्क डन का वैल्यू, ठीक है, 8 पाई r into del r। इसको मैं बोल देता हूं बच्चों इक्वेशन नंबर 4 बोल देता हूं, ठीक है। वर्क डन का एक वैल्यू हमको मिल गया है। ध्यान में रखना, मुझे बाद में यही वर्क डन का वैल्यू बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको बबल्स के लिए भी, Soap Bubbles के डेरिवेशन परफॉर्म करने में भी ये बहुत ही हेल्पफुल है। अच्छा, अब आपको वर्क डन मिल गया। अब वर्क डन का हमारे पास एक बेसिक फॉर्मूला भी है। Basic formula for the work done क्या होता है, force into displacement, basic formula. तो वर्क डन का बेसिक फॉर्मूला हमारे पास है वर्क डन के लिए हमारे पास बेसिक फॉर्मूला है, आप जानते हैं work done is equal to force into displacement, ये बेसिक फॉर्मूला है। तो बच्चों फोर्स कहाँ लगा, डिस्प्लेसमेंट कहाँ हुआ, तो ये फॉर्मूला कहाँ अप्लाई करना है। तो बच्चों थोड़ा सा रेडियस बढ़ रहा है, मतलब small work done. Force liquid ने लगाया, ठीक है, ड्रॉप का रेडियस इंक्रीज करने के लिए इस लिक्विड ने फोर्स अप्लाई किया इस ड्रॉप का रेडियस इंक्रीज करने के लिए, उसका सरफेस एरिया इंक्रीज करने के लिए। और आपको मालूम है प्रेशर का बेसिक फॉर्मूला है pressure is equal to force upon area. तो F is equal to क्या हो जाएगा, P into A, ठीक है। तो मैं यहाँ पर प्रेशर फोर्स की जगह लिख सकता हूँ it is a pressure into area. और बच्चों जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है, ये ड्रॉप का रेडियस बढ़ गया है, तो that will be equal to del R, okay. लेकिन ये जो फोर्स लगा है कौन से ड्रॉप पे, ये हमारा जो इनिशियल ड्रॉप था, इनिशियल सरफेस एरिया, ये छोटा वाला ड्रॉप, इस पे फोर्स लगा है ना, तो उसका एरिया कितना था आपको मालूम है, इसका एरिया था फोर पाई आर स्क्वायर. तो बच्चों अब मैं यहां पर जो है लिखूंगा, अच्छा इसका यहाँ पे दो तीन बात ध्यान में रखना है। एक तो फोर्स का वैल्यू प्रेशर इनटू एरिया, लेकिन एरिया कौन सा, जो छोटा वाला ड्रॉप है उसका एरिया फोर पाई आर स्क्वायर. और ये कौन से प्रेशर की वजह से हुआ है, ExcessPressure ना, इनसाइड ज्यादा है आउटसाइड कम है। जब इनसाइड प्रेशर ज्यादा है तभी तो ये ड्रॉप का रेडियस बढ़ा और उसका सरफेस एरिया बढ़ा है। तो जब ExcessPressure लिखना है आपको तो P के बदले आप क्या लिखेंगे, P के बदले आप लिखेंगे P I minus P naught, this is the excess pressure. और इसी ExcessPressure की वजह से इसका रेडियस इंक्रीज हुआ, इसका सरफेस एरिया इंक्रीज हुआ, यानी इस वर्क डन से ये सारे काम हुए। तो P के बदले हम लिखेंगे it is a P I minus P naught, और एरिया हमारा है four pi R square into del R. ये आपको मिल गया अगेन वर्क डन का वैल्यू। इसको मैं इक्वेशन नंबर फाइव बोल देता हूं, ठीक है। तो बच्चों आप देख सकते हैं हमको वर्क डन का दो वैल्यू मिला है और दोनों हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इक्वेशन नंबर फोर में भी वर्क डन मिला by the relation of surface tension and surface energy, और हमने वर्क डन का जो एक बेसिक फॉर्मूला यूज किया फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, वहां से भी वर्क डन का एक वैल्यू हमको मिला है। अब इन दोनों भी वर्क डन को कंपेयर कर देंगे, लेफ्ट साइड दोनों सेम है, तो जब लेफ्ट हैंड साइड सेम है तो राइट हैंड साइड भी कंपेयर कर सकते हैं हम लोग। तो हम बोलेंगे by equation number four and five, by comparing equation four and five we can write, हम लिख सकते हैं, ठीक है, पहले इसको लिख देता हूं, ये हो जाएगा P I minus P naught into four pi R square into del R and which is equal to T into eight pi R into del R, eight pi R into del R. क्या क्या वैल्यू कैंसिल हो रही है पहले कैंसिल कर देते हैं। ये देखो del R del R get cancel, ठीक है। मुझे तो ExcessPressure फाइंड आउट करना है, हमारा डेरिवेशन चल रहा है expression for ExcessPressure inside the liquid drop, यानी P I minus P naught हमको चाहिए। तो एक काम करता हूँ, बाकी की वैल्यू को नीचे भेज देता हूँ, फिर देखते हैं क्या होता है। तो P I minus P naught which is equal to, यहाँ बचा है बच्चों T into eight pi R और अपॉन में चला गया four pi R square, pi and pi get cancel, R square R get cancel, चार दूनी आठ, फोर टू ज़ा एट। तो क्या वैल्यू बचा हमारे पास, एक तो बचा है टू, फोर टू ज़ा एट एंड टी एंड अपॉन में क्या है, आर बचा है। तो this is the derivation for ExcessPressure inside the liquid drop. It is a two T upon R and this is also called Laplace law for spherical membranes. This is the required expression for ExcessPressure inside the liquid drop and which is also called Laplace law, Laplace law for spherical membranes, for spherical membranes. ठीक है, तो बच्चों ये हो गया हमारा डेरिवेशन किसके लिए, ExcessPressure inside the liquid drop. मेरे ख्याल से अच्छी तरह से आपको ये सारी चीजें और सारी बातें समझ में आ गई होंगी। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग। अब यहां पर जो है, अच्छा ये liquid drop के लिए भी है ये, और air bubble के लिए भी है। Air bubble भी एक ही सरफेस एरिया होता है, liquid drop and air bubble. अच्छा, अब एक और डेरिवेशन Soap bubble के लिए, लेकिन उसको परफॉर्म करने के लिए अगर एग्जाम में आपको Soap bubble आ भी गया तो वापस से पूरा परफॉर्म करने की जरूरत नहीं है, कर भी सकते हो, कर भी सकते हो, लेकिन पूरा जरूरत नहीं है। ये दो वैल्यू यानी इक्वेशन नंबर फोर और इक्वेशन नंबर फाइव, ये दो, दो वैल्यू हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ हमको एक जगह चेंज करना है इक्वेशन नंबर फोर में, और आपको Soap bubble के लिए भी डेरिवेशन मिल जाएगा। अगर ये आप लिख चुके हैं, मैं इसको रब करता हूं और मैं आपको दिखाता हूं कि कैसा डी डब्ल्यू की वैल्यू सिर्फ है, इसी में चेंज करेंगे और आपको जो है। और दूसरा शॉर्टकट ये है फॉर्मूला ध्यान में रखने के लिए कि आप जानते हैं बबल, ठीक है, Soap bubble. अब Soap bubble अंदर से वहां लिक्विड भरा हुआ नहीं होता है, बबल में अंदर से खोखला होता है, लिक्विड नहीं होता अंदर, ठीक है। तो दो सरफेस एरिया काउंट होगा, एक तो सरफेस एरिया ये जो आउटसाइड है ये भी सरफेस एरिया, और ये जो इनसाइड सरफेस एरिया ये, यानी यहां पर सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा, डबल सरफेस एरिया हो जाएगा। liquid drop में अंदर पूरा लिक्विड के मॉलिक्यूल भरे हुए हैं, तो सिर्फ आउटर सरफेस एरिया यानी फोर पाई आर स्क्वायर ही खाली काउंट होगा, ठीक है। बट जो बबल्स होगा वो अंदर जो है वहां पर मॉलिक्यूल, लिक्विड के मॉलिक्यूल नहीं है, अंदर तो पूरा एयर, एयर मॉलिक्यूल्स हैं। तो सरफेस एरिया एक तो बाहर का भी कंसीडर होगा और सरफेस एरिया अंदर का भी कंसीडर होगा। तो डायरेक्ट आप डबल सरफेस एरिया, तो आप डायरेक्ट बोल सकते हैं कि आंसर आपका आएगा फोर टी अपॉन आर। ऐसा भी ध्यान में रख सकते हैं कि ExcessPressureinsideTheBubble, soap bubble which is equal to four T upon R, ये फॉर्मूला। और थोड़ा सा प्रोसेस करके हम इसको सॉल्व करके दिखा भी सकते हैं, ठीक है। तो ये देखो मैं यहां रब करता हूं, मैंने यहां ये इक्वेशन तक सिर्फ वर्क डन का इक्वेशन बचा के रखा। अब वर्क डन का आप देख रहे हैं कि जो फॉर्मूला था हमारे पास, relation between Surface Tension and surface energy का जो फॉर्मूला था कि D W which is equal to T into D A, बराबर है। और बच्चों यहां पर आप देखो कि सरफेस एरिया ऑलरेडी हम निकाल चुके थे, कितना आया था हमको eight pi R into del R, ठीक है। अरे इंक्रीज इन द एरिया निकाला था ना, initial final area minus initial area, तो आपको इंक्रीज इन द एरिया कितना आया था, eight pi R into del R आया था, तो टी इंटू डेल ए। लेकिन मैं यहां पर क्या बोलूंगा, T into two time of surface area. हमारा सरफेस एरिया डबल हो गया, अब अंदर भी काउंट होगा बाहर भी काउंट होगा, तो T into two time of surface area, और ये सरफेस एरिया का वैल्यू आप जानते ही हैं वर्क डन के फॉर्मूले में, एरिया हो गया two into eight pi R, eight pi R into del R. तो ये मिला एक वर्क डन। ये काम आप किसके लिए कर रहे हैं, ये आप कर रहे हैं सोप बबल के लिए कर रहे हैं, ठीक है, सोप बबल के लिए, ओके। चाहिए अब इसको जो भी इक्वेशन, इक्वेशन नंबर सिक्स बोल दो। और जो दूसरा वर्क डन का जो फॉर्मूला है वो हमारा वैसे ही रहेगा, उसमें कुछ भी चेंजेस नहीं होगा। तो second formula for work done D W is equal to inside pressure minus outside pressure. भाई प्रेशर तो वहां भी जो कर्व साइड है यानी कॉन्केव साइड है, प्रेशर वहीं पर ज्यादा रहेगा, ठीक है, into it is a four pi R square into del R, यानी ये वाला इक्वेशन सेम हमने उठा के रख दिया, इसको बोल दिया इक्वेशन नंबर सेवन। अब अगेन हम कंपेयर कर लेते हैं, जैसा लास्ट में यहाँ पे एक्टिविटी किया था वैसे ही activity. By comparing equation number six and equation number seven we can write, तो ध्यान दो बच्चों, बाय कंपेयरिंग सिक्स एंड सेवन आप लिख सकते हैं कि ये हो जाएगा P I minus P naught into four pi R square into del R and which is equal to T into eight to the sixteen, sixteen pi R into del R. तो जो कैंसिल हो रहा है डेल आर डेल आर यहीं पर कैंसिल कर दिया। मुझे तो ExcessPressure चाहिए, तो ExcessPressure मतलब मुझे P I minus P naught चाहिए, and which is equal to T into sixteen pi into R, and upon में भेज दिया मैंने किसको, it is a four pi R square. Pi and pi get cancel, R and R square get cancel, four four ज़ा सिक्सटीन, और आपको क्या मिल गया formula, it is a four T upon R. This is the formula for ExcessPressure inside the, inside the soap bubble. तो ये Soap bubble के लिए भी फॉर्मूला डेरिवेशन ड्राइव कर दिया हमने, ठीक है। तो अगर Soap bubble का डेरिवेशन भी हमको आता है तो करने का प्रोसेस तो ऐसा ही रहेगा सॉल्व करने का जैसे हमने liquid drop के लिए सॉल्व किया है। सिर्फ आपको यहां पर ध्यान में रखना है कि जो हमारा फॉर्मूला आया था वर्क डन का, relation from surface energy and surface tension, तो यहाँ पे जो सरफेस एरिया, जो increase in the surface area का वैल्यू हमने लिया, अब वो डबल कंसीडर होगा, क्योंकि जो बबल है वो अंदर से जो है खाली होता है, वहां पर भी एयर मॉलिक्यूल होता है, ये भी free surface है, ये भी free surface है, तो inside area plus outside area दोनों एरिया काउंट होगा, तो टू टाइम ऑफ सरफेस एरिया। बाकी और डेरिवेशन में कहीं कुछ भी फर्क नहीं है। तो ये वर्क डन में वैल्यू चेंज हुई। जो दूसरा वाला वर्क डन जो बेसिक फॉर्मूले से आ रहा है कि आपने फोर्स अप्लाई किया यानी प्रेशर एरिया पे अप्लाई किया तो इंक्रीज हुआ रेडियस, वो तो सेम ऐसे ही रहेगा, और दोनों को हमने कंपेयर कर दिया, हमारा डेरिवेशन आ गया। ओके, तो स्टॉप करते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा अच्छी तरह से, ठीक है। Good bye.